दोस्तों, अगर आप भी नेचुरल तरीके से अपने सफ़ेद बालों को काला, घना, सिल्की, शाइनी बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। बस आपको करना कुछ नहीं है, अपने शैम्पू में कुछ चीज़ें मिला लीजिए और आपके बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले, घने, सिल्की, शाइनी हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और दोस्तों में शेयर कर देना। तो नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा एक पोटैटो यानी कि एक आलू। आलू का हम क्या करेंगे, इसको पहले से ही पानी से अच्छे से धो लेंगे और उसके बाद में हम इस आलू का निकालेंगे छिलका। अब आप दोस्तों सोच रहे होंगे कि आलू से बाल काले कैसे होंगे। होते हैं दोस्तों, क्योंकि आलू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी, विटामिन बी और जिंक होता है, साथ ही साथ इसमें आयरन और ये पोषक तत्व तो मिल करके आपके बालों को बिल्कुल नेचुरल तरीके से काला बनाता है। साथ ही साथ बालों को पोषक तत्व तो देता है, जिससे कि आपके जो बालों में जो स्कैल्प होता है उसको क्लीन करता है डीपली जा करके, जिससे कि जो पसीने से, धूल मिट्टी से जो रोम छिद्र आपके ब्लॉक हो जाते हैं उनको ये खोलता है, जिससे कि आपके जो बाल है शुद्ध ताज़ी हवा ले सके और आपके बाल जड़ से काले हो सके। और दोस्तों, आपने कभी देखा होगा जब हम आलू काट के रख देते हैं और अगर उसे हम पानी में ना डालें तो आलू कैसा हो जाता है, ब्लैक। आपने देखा होगा। अगर आपको विश्वास ना हो तो एक आलू काट के रखना और आप उसको 10 से 15 मिनट बाद देखना आलू काला मिलेगा आपको, क्योंकि उसमें नेचुरल काला कलर होता है। तो यहाँ पे मैंने आलू का छिलका ले लिया है, हमें लेना है आलू का छिलका और इस छिलके को हम डाल देंगे एक पैन में। और अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। यहाँ पे मैं दो कटोरी पानी डाल दे रही हूँ। दोस्तों, जो मैं नुस्खा बता रही हूँ ये आपके बालों को काला बनाएगा, घना बनाएगा, सिल्की बनाएगा, शाइनी बनाएगा। और ये जो आलू है ये आपके बालों को पोषक तो देगा और आपके बालों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। दोस्तों, अब इसे हमें करना क्या है, इसको हमें खौला लेना है। तो मैं इसको इसको मैंने गैस पर रख दिया है। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे कॉफ़ी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल दिया है और अब इसको हम थोड़ा सा चला देंगे। दोस्तों, कॉफ़ी पाउडर में भरपूर मात्रा में क्या होता है, कैफीन होता है और यही आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाएगा। यानी कि यहाँ पे हम कुछ चीज़ों को ऐड करेंगे, सभी चीज़ें मिल करके आपके सफ़ेद बालों को बिल्कुल नेचुरल तरीके से काला करेगा और इसका जो रिजल्ट है आपको एक बार में ही दिखेगा। तो यहाँ पे हम दूसरी सामग्री यानी कि तीसरी सामग्री हम इसमें डालेंगे चाय की पत्ती।
चाय की पत्ती हम दो चम्मच डाल देंगे। यहाँ पे आपने देखा है आलू का छिलका लिया है, दो चम्मच मैंने कॉफ़ी लिया है और दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती में भी दोस्तों भरपूर मात्रा में क्या होता है, टैनिंग एसिड भरपूर मात्रा में होता है चाय की पत्ती में, और ये आपके बालों को काला घना साथ ही साथ सिल्की शाइनी बनाता है और आपके बालों की रीग्रोथ हो जाती है, आपके बाल घने होने लगेंगे। इस नुस्खे को आप ट्राई ज़रूर करना। अब आपको करना क्या है, सभी सामग्री डाल करके और इसे करीबन पाँच मिनट तक धीमी आंच में पका लें, यानी कि एक उबाल आ जाए और उसके बाद में आप धीमी आंच में पाँच मिनट पका लें ताकि आलू का, चाय की पत्ती, कॉफ़ी सबका अर्क हमें इस पानी में मिल सके। तो चलिए मैं इसे पाँच मिनट पका लेती हूँ। दोस्तों इस नुस्खे को आप ट्राई ज़रूर करना, ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नुस्खा है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसे आराम से यूज करिए, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं है जो कि आपको नुकसान करें। बिना डाई के आप अपने सफ़ेद बालों को काला बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये नुस्खा बन करके तैयार हो गया है और इसे मैंने ठंडा भी कर लिया है। अब इसके बाद में हम इसे छान लेंगे। अब आप देख सकते हैं ये जो पानी है, ये जब एक कप पानी रह गया है तो इसे मैंने छान लिया है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। हमें कुछ चीज़ें क्या ऐड करनी है, हमें बस लेना है एक शैम्पू। आपके पास में जो भी शैम्पू आप यूज करते हो वो ही आप शैम्पू ले लीजिए। आप अपने बालों के लिए जो शैम्पू यूज करते हैं वो शैम्पू आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं क्लिनिक प्लस शैम्पू ले रही हूँ और मैंने आपको दिखाने के लिए ये एक पाउच लिया है। एक पाउच मैंने शैम्पू की शीशी में डाल दिया है। आप देख सकते हैं शैम्पू की शीशी में एक पाउच मैंने शैम्पू डाल दिया है। तो हम क्या करेंगे, एक शैम्पू शीशी ले लेंगे या और कोई शीशी ले लेना आप, और इसमें हम इस तरीके से शैम्पू डाल देंगे। तो मैंने कुल मिलाकर के इसमें दो पाउच शैम्पू डाल दिया है। मैंने पहले ही एक शैम्पू डाल दिया था और एक मैंने ये डाला है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इस शैम्पू की शीशी में हमें इसी पानी को मिला देना है। पानी को, इसी पानी को हमें इसमें भर लेना है। दोस्तों बहुत बेहतरीन नुस्खा है, आप अपने बालों को बिल्कुल नेचुरल तरीके से काला कर पाएंगे, घना सिल्की शाइनी कर पाएंगे, आपके बालों में जान आ जाएगी। दोस्तों नुस्खा एक है, लेकिन मैं आपसे गारंटी लेती हूँ आपके बालों की हर एक समस्या ख़त्म हो जाएगी। आपको कोई भी हेयर डाई वगैरह कुछ नहीं लगाना होगा, ये होम मेड डाई यूज करिए और आप अपने सफ़ेद बालों को काला करिए। तो चलिए अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें मैंने चाय की पत्ती का पूरा पानी डाल दिया है। अब इसके बाद में इसे हम सेक कर लेंगे, यानी कि इसे अच्छे से मिला लेंगे दोनों चीज़ों को। तो बस आपको करना क्या है, यही करना है कि आपको अपने शैम्पू में ये पानी मिला लेना है और आप इसे जब अपने बालों को धुलें तो इसे यूज करें। आप देखना आपके बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे, घने हो जाएंगे, सिल्की शाइनी हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपके बालों का झड़ना ख़त्म हो जाएगा। मैंने आपसे पहले ही बता दिया, बालों की हर एक समस्या ख़त्म होगी। और अगर आपके बाल अभी सफ़ेद नहीं हुए हैं तो आपके बाल को ये क्या करेगा, सफ़ेद होने से रोकेगा। यानी कि बहुत से लोगों के आज समय सफ़ेद बाल होने लगते हैं तो उनको ये रोकेगा। इस नुस्खे को सभी लोग यूज कर सकते हैं, बच्चे बड़े सभी लोग यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आजकल आपने देखा होगा बारह तेरह चौदह साल के बच्चे उनके भी बाल एक दो दो चार तीन सफ़ेद होने लगे हैं। तो इस तरीके से आप इस नुस्खे को आराम से यूज करिए और ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन नुस्खा है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने बालों को गीला करेंगे पानी से और उसके बाद में इस शैम्पू को अपने बालों में लगाएंगे। ये पानी वाला जो शैम्पू है इसको आप लगाएंगे अपने बालों में, अच्छे से पूरे बालों में लगा करके और दो मिनट के लिए मसाज कर दीजिए। और उसके बाद में आपको क्या करना है, पाँच मिनट के लिए इसे बालों में छोड़ देना है। बस इतना सा आपको करना है। आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से, कुछ दिन के यूज से आपके जो बाल हैं, सफ़ेद बाल हैं, बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। और इसे आराम से यूज करिए, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों इसमें बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन चीज़ें मिली हुई हैं। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, पाँच मिनट छोड़ देना है और पाँच मिनट के बाद में अपने बालों को पानी से क्लीन कर लेना है। तो इस तरीके से आप इस नुस्खे को यूज करिए। हफ्ते में आपको इसे तीन से चार बार यूज करना है अपने बालों में। तो इस तरीके से आप कुछ दिन तक इसे लगातार यूज करिए, आपके बाल सफ़ेद से काले हो जाएंगे, सिल्की शाइनी हो जाएंगे, बालों में चमक आ जाएगी, बालों में जान आ जाएगी। दो मुँहे बाल हैं तो वो भी आपके अच्छे हो जाएंगे। तो दोस्तों इस नुस्खे को ट्राई करिए और भी इस वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो से नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।